आज के इस वीडियो में हम बात करने वाल है और इस इमेज में देख सकते हैं किस तरी से स्टेप बाइस टेप प्रोगामिंग करेंगा अगर आपने पहला वीडियो नहीं देखा तो उपर आए के बटन पर आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा और यह डिस्क्रिप्शन सब्सक्राइब कर लिजिए और बैल आकन को जरूर प्लोड करूं उसका नोटिफिशन आपको सबसे पहले मिले चलिए वीडियो के शुरुआत करते हैं तो फ्रेंज जिसके अपको बात है मुझे प्रोग्रामिंग करने के लिए मुझे आटर लोग किसी भी सिस्टम खत नहीं करना है और company ने इसमें जो keypad दिया हुए keypad के थो ही हम लोग programming करेंगे इसमें 0-9 तक का numbers I, F और help का जो button ने उसके थो ही हम लोग complete इसमें programming अपनी insert करेंगे तो मैंने programming को तीन पार्ट में divide किया है सबसे पहला पार्ट है जिसमें हम लोग अपना जो audio है वह हम लोग record करेंगे और second part में लोग यह देखेंगे कि जो भी हमने audio रिकॉर्ड के है वो पॉफेक्ट है कहने हम सुलेंगे और third part में लोग यह देखेंगे कि जो भी हमें जिस number पर हमने dialing करवाना है वो number किस तरीके से memory में करना है memory अगर में बात करो तो फ्रेंट इसकी जो memory होती हो और non-volatile memory का मतलब यह होता है कि जब भी आप जो भी प्रोगाम ने स्टोड कर दिया और अपने डिवाइस को टरन आफ करके रख दिया उसके आप डिवाइस को टरन आउन करोंगे आपकी memory और इरेज नहीं होगी जो भी आपने उसमें प्रोगाम इंसर्ट के वह एज इस उसके अंदर एज इस रहेगा वो डिलिट नहीं होगा इसको बोलते नौन विलटाइल और प्रेस करना है वह अब लिंकिंग करेगा इसका मतलब यह कि आप जो है प्रोगाम मोड में इंटर कर चुके हो उसके बाद आपको क्या करना है करने के बाद आपको अगर सब्लिट प्रोगा करना है उसमें फ्रोगाम इली करना ने और शीके है और आपको इसी 20 सेकेंड के अंदर आपका जो भी वाइस है वो उसमें स्टोड करना है एक बार 20 सेकंड कंप्लीट हो गया तो आपका जो एलेडी यह प्रोगा मेलीडी वो ओफ हो जाएगा इसका मतलब आपका जो भी मैसीज है वो ऑडियो मैसीज उसमें रिकॉर्ड हो चुक प्रेस वन करने के बाद अगर आपको फायर का मैसेज सुनना है जो भी आपने उसमें रिकॉर्ड किया है और यू तो आप प्रेस करोगे एफ एफ प्रेस करने के बाद प्रोगाम एलेडी कंटीनिव गलो हो जाएगा और आपने जो भी आपका वाइस उसमें स्टोड किया आपको सुनाई देगा वर अगरा आपको लगता है कि मैसेज परिफेक्टौ रखी कि अगर आपको लगता है कि आपको अब भी आपकी स्टोड कर देना है अब थाट पर में ये देखेंगे कि हमने पहले तो नंबर मैसेज अपना जो है और audio message record कर लिए उसके बाद हमने ये भी चक कर लेगा अपना audio message वो perfect है अब हम में स्टेप पे जाएंगे जो हमें उसमें number इंसर्ट करना है जिसको वो dial करना है तो इसके लिए आपको क्या करना है अगें device में 1 2 3 4 अप प्रेस करोगे तो प्रोगाम atus कर देगा रज़ा कर लिए इसके मताफ प्रोगाम बर्ड में इंटर कर चुके हो उसके बाद आपको प्रेस करना है 3 3 प्रेस के बाद आप प्रेस करोगे और mg करना एक और पे नबर के बाद आपको विल्कुल भी रहक नहीं करेगा अडियल नहीं करेगा तो मूड मेरा जाने के लिए आपको सिंपली क्या करना है 1, 2, 3, 4 और 5 ठीक है 1, 2, 3, 4, 5 प्रेस करोगे वो आम बोड में चले जाएगा और आपको RG 11 के बल जैसे के मैंने लास वीडियो में आपको बताया था वो connect कर देना है डिवाइस को turn on कर देना है उसको डिवाइस को fire या intrusion का जो भी आप trigger देना चाहते है वो आप trigger दे दीजि उमीद करता दोस्तों आपको वीडियो पसंद आयोगा अगर वीडियो पसंद प्लीज से लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स और कंपनी ग्रूप में इस वीडियो को जाहता शेर किजिए चले मिलते है नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई